कहा जाता है मेहनत से मंजिल मिलती है, पर किस्मत साथ ना दे तो वो मेहनत भी बर्बाद होता है। सपनों का बसा बसाया घर भी टूट जाता है। दुर्भाग्य से मेहनत के साथ थोड़ी बहुत किस्मत का भी साथ होना चाहिए, फिर जाके मंजिल के दर्शन होते हैं। आज हम किस्मत और मेहनत की बात कर रहे हैं तो आपको पता चल गया होगा कि आज की कहानी एक ऐसी हस्ती पर है जिसमें अभिनेत्री बनने के सारे गुण थे। अपनी पहली फिल्म के बदौलत लाइमलाइट में भी आई। इन पर कुछ फेमस गाने भी फिल्माए गए, पर फिर भी ऐसी क्या बात थी इनके साथ जिस वजह से क्षण में मिला हुआ स्टारडम क्षण में मिट गया या मिटाया गया। स्वागत है आपका अपने चैनल में जिसका नाम है biography and real life story, जहां मैं अनामिका फिल्म जगत से जुड़े लोगों की कहानियां लेकर आती हूं। दोस्तों, आपने ये गाना सुना ही होगा, आपका खत मिला आपका शुक्रिया, आपने याद मुझको किया, जिसमें एक अभिनेत्री को किसी का खत आता है और वो बहुत खुश है। साथ ही आपने ये भी गाना सुना होगा, LeTohAayeHoHameSapnoKeGaonMein. अभी तक आप समझ गए होंगे कि आज की कहानी बहुचर्चित अभिनेत्री rameshwari पर है। rameshwari पर फिल्माए हुए ये गाने आज भी संगीत प्रेमी सुनते हैं। rameshwari का अभिनय सादगी से भरा रहता था और उनका चेहरा भी इस भाव को दर्शाता था। आज भी लोग अभिनेत्री rameshwari को याद करते हैं तो उनकी यही सादगी से भरा रूप सामने नजर आने लगता है।
छोड़ रहे हैं, जब देखो पीछे पड़ी रहती है।
पीछे नहीं पड़ूंगी तो फिर जाके उन लोगों का सर फोड़ेगा। जान तो मेरी जंजाल में फंसेगी, तेरा क्या, तू तो जाके जेल में बैठ जाएगा।
अरे नहीं जाएगा मेरी माँ, लेकिन खाम का चिल्लाकर सारा घर अपने सर पे क्यों ले रही है तू?
तू सर के बल खड़ा रहे को बोलेगा पन के मेरे को यकीन नहीं आएगा। तेरे को जेल से इतना ही प्यार है, मैं घर को जेल बना के देती ना। चल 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 अंदर चल।
ए, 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 क्या कर ए, छोड़ा, ए, क्यों मजाक कर रही है? खोलना।
नहीं खोलती
पर मेरे को बहुत भूख लगा है रे।
तो पका के खिलाती ना।
ए कमो,
चुप करके बैठ।
talluri rameshwari को सिर्फ rameshwari इस नाम से पहचान मिली। उनका जन्म छह जनवरी उन्नीस सौ अट्ठावन को आंध्र प्रदेश में हुआ। उनका बचपन Kakinada शहर में बीता। बचपन से वो बहुत खूबसूरत थी। लोग उन्हें अभिनेत्री राजश्री की हमशक्ल मानते थे, इसीलिए उन्हें बचपन से अभिनय के प्रति रुचि थी। प्राथमिक शिक्षा लेने के बाद वो पुणे आई और यहाँ के फिल्म एंड टेलीविजन इंस्टीट्यूट में दाखिला लिया। उन्नीस सौ पचहत्तर के साल में उन्हें एक्टिंग में डिग्री मिली। प्रतिष्ठित इंस्टीट्यूट से अभिनय की शिक्षा लेने के कारण उन्हें राजश्री प्रोडक्शन अंतर्गत अपनी पहली फिल्म में काम करने का मौका मिला। उस फिल्म का नाम था दुल्हन वही जो पिया मन भाए।
इस फिल्म में उनके द्वारा निभाया गया किरदार दर्शकों को खूब भाया। फिल्म के गीत और अभिनय की खूब प्रशंसा होने लगी। ये फिल्म उस जमाने की सुपर डुपर फिल्म थी। rameshwari के साथ इस फिल्म में प्रेमनाथ का बेटा प्रेम किशन ने भी अभिनय की शुरुआत की थी, पर इतने बड़े स्टार का बेटा होने के बाद भी दर्शकों ने rameshwari के अभिनय की तारीफ की और उन्हें रातों रात सुपरस्टार बना दिया। फिल्म जगत में ऐसे बहुत कम एक्टर्स हैं जिनकी डेब्यू फिल्म सुपरहिट रही हो, पर उस जमाने में rameshwari ने चमत्कार कर दिया था। इसके साथ ही लोग कहने लगे कि उन्हें दूसरी जया भादुड़ी मिली है, क्योंकि सांवले रूप वाली अभिनेत्रियों में जया भादुड़ी ऐसी अभिनेत्री हैं जो सिर्फ एक्टिंग के बदौलत कामयाब रहीं। पर जया भादुड़ी की किस्मत और rameshwari की किस्मत में बहुत बड़ा अंतर रहा। rameshwari की फिल्म तो हिट रही, पर उस दौर में कंपटीशन इस हद तक चल रहा था कि बड़े बड़े फिल्म निर्माता गोरे रंग वाले अभिनेत्रियों को मौका देते थे। पर ऐसी बात भी नहीं थी कि बड़े फिल्मकारों ने तुरंत ही rameshwari को पीछे ढकेल दिया। पहली फिल्म हिट होने के बाद rameshwari का जादू अगले दो साल तक टिका रहा, क्योंकि मिथुन चक्रवर्ती के साथ उनकी मेरा रक्षक फिल्म आई, जो सामान्य स्तर पर हिट रही। उसके बाद एक हादसे ने उनके करियर पर रोक लगा दी। दरअसल उन्नीस सौ अठहत्तर की फिल्म सुनैना में शूटिंग के दौरान उनकी आंख चोटिल हो गई। इस वजह से मजबूरन उन्हें हमेशा सेकंड लीड वाले रोल करने पड़े। पर किस्मत हमेशा कभी एक जैसी नहीं रहती। उन्नीस सौ इक्यासी की फिल्म शारदा ने जबरदस्त कमाई हासिल की, पर क्योंकि इस फिल्म में सुपरस्टार जितेंद्र थे, इसीलिए rameshwari को कम प्रशंसा मिली। उसके पहले उन्नीस सौ अस्सी में rameshwari ने जितेंद्र के साथ आशा इस फिल्म में भी काम किया था। ये फिल्म भी सुपरहिट रही, पर इस फिल्म में रीना रॉय जैसी बड़ी अभिनेत्री होने के कारण rameshwari को लोगों ने नज़रअंदाज कर दिया। पर सही मायने में rameshwari के नाम बस तीन सुपरहिट फिल्मों तक रहे, DulhanWahiJoPiyaManBhaye, Sharda और आशा।
धोखेबाज, हलकट, मक्कार, माटी मिले।
ए कमो, अरे ए, ये क्या कर रही है तू? पागल हो गई क्या? ये क्या फेंकम पाक कर रही है?
छोड़ मेरा हाथ, हाथ न को लगा मेरे को। आज से तेरे को मेरे को कोई वास्ता नहीं। तू एक नंबर का धोखेबाज है।
क्या धोखा किया है मैंने? क्यों झूठा इल्जाम लगा रही है?
मैं इल्जाम लगाती, यही तुम्हें अमीर लोगों का इंसानियत है ना, गरीब लोगों का दिल दुखा के मजा लेना। मेरी बेची हुई खिलौने से दुनिया खेलती है और तू मेरे को ही खिलौना बना के खेलने लगा। मुझे सब मालूम है। बोल, वो तेरी माँ नहीं थी? तू पुलिस नहीं है?
हाँ कमो, ये सच है, वो मेरी माँ है, और मैं एक पुलिस अफसर हूं।
तो फिर ये धोखा नहीं तो क्या है?
ये एक सरकारी राज है कमो, जो मैं किसी को बता नहीं सकता।
अब मैं तेरे वास्ते किसी हो गई?
rameshwari को लेकर एक बात हमेशा कही जाती है, वो दक्षिण भारत से आई ऐसी अभिनेत्री हैं जिन्हें बड़े जाने माने हीरो के संग काम करने का मौका मिला नहीं। इस वजह से उन्हें अन्य अभिनेता के ऑपोजिट काम करना पड़ा। हिंदी के अलावा वो तेलुगु, तमिल फिल्मों में भी नजर आई। सुनैना फिल्म में नसीरुद्दीन शाह जैसे नायक का साथ तो मिला, लेकिन नसीर आर्ट फिल्म के हीरो माने जाते थे और कमर्शियल फिल्मों के लिए उन्हें उपयुक्त नहीं माना जाता था। फिल्म अग्नि परीक्षा में अमोल पालेकर, शारदा और आशा फिल्म में जितेंद्र, कालका में शत्रुघ्न सिन्हा का साथ मिला, लेकिन rameshwari लीड रोल में नहीं थी। वक्त वक्त की बात में राकेश रोशन भी उनके साथ थे, पर उस जमाने में रोशन साहब खुद संघर्ष कर रहे थे। मेरा रक्षक तथा आदत से मजबूर फिल्मों में मिथुन चक्रवर्ती सहनायक थे, लेकिन इनमें rameshwari के अलावा अन्य हीरोइन भी थी। दुर्भाग्य से उस दौर के टॉप एक्टर्स अमिताभ, धर्मेंद्र, विनोद खन्ना, ऋषि कपूर का साथ rameshwari को कभी नहीं मिल पाया। पर इन बड़े कलाकारों के पीछे बड़े फिल्मकार होते थे। अगर फिल्मकार खुद rameshwari को कंसिडर नहीं करेंगे तो कैसे rameshwari का करियर बनता। पर rameshwari ने इस बात को कभी सर पर नहीं लिया। आगे चलकर उन्होंने पंजाबी फिल्मों के अभिनेता दीपक सेठ से शादी की, जिनसे उन्हें दो बेटे हुए, भास्कर प्रताप और सूर्य प्रेम। दो हज़ार पाँच की बंटी और बबली, दो हज़ार ग्यारह की फालतू फिल्म में भी rameshwari नजर आती हैं। एक इंटरव्यू के दौरान rameshwari ने एक बात कही। वो कहती हैं, मैंने भले ही कम फिल्मों में अभिनय किया होगा, मैंने बहुत सारा पैसा भी नहीं कमाया होगा, भले ही मुझे कोई पुरस्कार नहीं मिले होंगे, लेकिन मेरी एक बहन, एक पति, प्यारे बच्चे हैं जो मुझे अपने अस्तित्व का आधार मानते हैं। आज के समय rameshwari जी तिरसठ साल के हो चुकी हैं। फिल्मों से दूर rameshwari अपना बिजनेस संभालने में व्यस्त हैं। उन्होंने नीमली नेचुरल्स के नाम से अपना ब्रांड शुरू किया है, जिसके अंतर्गत वहाँ नेचुरल स्किन केयर और अरोमा थेरेपी के प्रोडक्ट्स बनते हैं। तो मैं थी आपकी अनामिका। मेरी सुनाई हुई कहानी आपको कैसी लगी ये हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और हमारे channel biography and real life stories को सब्सक्राइब करना न भूलें। नमस्कार।